नमस्कार, नंदनी पूर्ड में आपका स्वागत है आज की हमारी रेसिपी है आलू पराधा इसके इंग्रीडियन्ट्स हैं बॉयल्ड आलू, बारी कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च, हल्दी, नमक स्वादा नुसार, घी, गरम मसाला, जीरा सबसे पहले हम आलू को मैश्ट करेंगे, आप इसे हाथ या कद्दुकस के साथ भी मैश्ट कर सकते हैं इसके बाद हम इसमें डालेंगे बारी कटा हुआ प्याज, हरी मिर्च, हरधनिया, जीरा, नमक स्वादा नुसार, हल्दी, गरम मसाला, अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, अब हम आटे के पेड़े को हाथ से थोड़ा सा फेलाएंगे, और उसमें त्यार किया हुआ आलू का मसाला डालेंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इसमें आप स्टफिंग पेड़े के अनुसार नी डालें, नहीं तो स्टफिंग पेड़े से बाहर भी निकल सकती हैं, अब इस पेड़े को स्टफिंग डालने के बाद अच्छी तरह से बंद कर लें, बंद करने के बाद हाज से थोड़ा सा फैल आएं जिससे की आलू चारो तरफ अच्छी तरह से बराबर मात्रा में फैल जाएं अब इसे सूखे आटे में लपेट कर चपाती की तरह बेल लें आलू पराथा खाने में बहुती स्वादिश्ट होता है इसे हम ज्यादा पतला नहीं बेलेंगे क्योंकि ज्यादा पतला बेलने से स्टफिंग बाहर भी निकल सकती है अब आप तवे पर थोड़ा सा घी लगाएं घी लगाने के बाद आप त्यार किया हुआ आलू पराथा तवे पर रखती जिए एक तरफ से पक जाने के बाद आप दूसरी तरफ गी लगाएं इसे आप धीमी आज पर पकाएं ताकि हमारा आलू पराथा जो है वो अच्छी तरह से पक जाएं अब हमारा आलू पराथा खाने के लिए त्यार है अर्ष हमारा आलू झाएं